हेलो एवरीवन, इस वीडियो में बात कर लेते हैं ncc limited की। क्विकली analysis देख लेते हैं। चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो एनसीसी में आज आप देख रहे होंगे स्टॉक में ब्रेकआउट हुआ है यहाँ, और जो ब्रेकआउट है वो बहुत ही अच्छा निकल के आया। यहाँ पे आप देखेंगे स्टॉक कंसिस्टेंटली तीन दिन से यहाँ स्ट्राइक हो रही थी, ये जो ट्रेंड लाइन थी, और पहले भी यहीं से रिवर्सल बना, यहाँ पे आप देख रहे होगे, और इसके पहले भी यहाँ से रिजेक्शन था। तो कहीं ना कहीं फाइनली आज ये ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट हुआ 178 के आसपास यहाँ पे ब्रेकआउट लेवल निकला और फिर स्टॉक भागते हुए नजर आया। 194 का हाई भी दिया स्टॉक ने। सेलिंग अपन को एग्जैक्ट 194 के आसपास देखने को मिली है, तो स्टॉक सही चलते हुए नजर आया। और अगर आप देखें बेसिकली दिन भर में जो स्टॉक ने अपनी अपवर्ड मोमेंटम था 10% का अपवर्ड मोमेंटम लगाया यहाँ पे। अब बाय टुमारो अपने जो टारगेट्स रहेंगे तो स्टॉक कोशिश करेगा कि स्टॉक कल 200 का आंकड़ा अपना पार करने की कोशिश करेगा। साइकोलॉजिकल लेवल है, बड़ा हर्डल है, सेलर्स एक्टिवनेस बहुत ज़्यादा रहेगी, बट फिर भी स्टॉक अगर कहीं ना कहीं बुलिश रहता है तो ये आंकड़ा ब्रेक करने की कोशिश करेगा। यहाँ पे आप देखेंगे स्टॉक कुछ दिन से यहाँ फॉल करा, फिर बुलिश मोमेंटम आया ये ट्वेंटी फर्स्ट दिसंबर से, और अभी तक स्टॉक ने रिटर्न्स जो निकाल दिए हैं अभी तक 25% के रिटर्न्स निकाल दिए हैं। यहाँ पे ब्रेकआउट हुआ है, ब्रेकआउट में भी आप देखें अच्छा खासा ब्रेकआउट निकल के आया। तो 200 सस्टेन करने के बाद 205 तक के टारगेट रहेंगे, क्योंकि 205 तक सेलर्स आपको पीछा नहीं छोड़ने वाले हैं। 205 जब सस्टेन करेगा तब स्टॉक थोड़ा फ्रीली मूव होगा और फिर वो आपको आंकड़े दिखाएगा 215, 225 तक के, वो तब से तब की देखी जाएगी। बट फिलहाल 205 और 205 के बाद अपने 215 तक के टारगेट जाएंगे। नीचे की दिशा की बात करें कि स्टॉक अगर सपोर्ट कहाँ रहेगा, तो स्टॉक में पहला सपोर्ट अगर नीचे स्टॉक पुल बैक दिखाता है कल के दिन 188 पहला सपोर्ट बनाएगा स्टॉक। दूसरा सपोर्ट इसी दिशा में जो अपना बना सकता है वो बनाएगा 182, और तीसरे में जहाँ पे आज ट्रेंड लाइन से ब्रेकआउट हुआ है 179 के आसपास, यहाँ तक स्टॉक अपना तीसरा सपोर्ट लेगा। तो ये अपने हो गए तीन सपोर्ट्स और ऊपर की ये हो गई रेजिस्टेंस। तो ऐसे चलने वाला है एनसीसी इंडिया आपका आने वाले दिनों में। अब यहाँ पे आपको जो चीज़ समझने वाली है वो उस पर ध्यान दीजिएगा कि स्टॉक में नो डाउट ब्रेकआउट हुआ है, बट ब्रेकआउट के बाद स्टॉक अभी भी 200 का हर्डल क्रॉस नहीं कर पाया। 200 एक साढ़ा साइकोलॉजिकल लेवल है, तो जब तक 200 का हर्डल क्रॉस नहीं करता है, 205 सस्टेन नहीं करता है, तब तक स्टॉक को आप ये मत सोचिए कि अब स्टॉक भागेगा, क्योंकि 200 मैंने बहुत से ऐसे स्टॉक देखे हैं जो साइकोलॉजिकल लेवल के पास हैवी सेलिंग प्रेशर के बाद रिजेक्शन फेस करते हैं। साथ ही साथ आप निफ्टी पे अगर नज़र डालें तो 3 दिन हो गए हैं ऑलमोस्ट निफ्टी को, कहीं ना कहीं निफ्टी बहुत अंडर प्रेशर है, सेलर्स एक्टिवनेस बहुत ज़्यादा है। आज भी निफ्टी ने सपोर्ट लिया इक्कीस पाँच सौ के आसपास, तो उस पर नज़र ज़्यादा रखिएगा, क्योंकि अगर इक्कीस पाँच सौ का सपोर्ट ब्रेक होता है तो एक सडन सेलिंग देखने को मिलेगी निफ्टी में, जो कि मिड कैप स्मॉल कैप पे ज़्यादा अफेक्टेड होती है, और साथ ही साथ एनसीसी भी उस टाइम में गिरते हुए देखने को मिल सकता है। तो यहाँ पे अभी कोई जो भी नए बायर्स एंट्री बनाना चाहते हैं, अभी मैं उनसे यही कहूँगा कोई बाय मत करिए।
क्योंकि बाय तब करिए जब 200 या 205 सस्टेन कर ले, तब स्टॉक में आपको सपोर्ट मिल जाएगा 200 का, तब आप बाय करिएगा 200 का सपोर्ट लेके। अभी क्या है ना, अभी अगर आपने बाय किया हो मे बी यहाँ से फॉल दिखा दिया स्टॉक ने और रिवर्सल अगर आ गया तो यहाँ से रिवर्सल आते आते आपको 175 का लेवल पता नहीं कब ब्रेक होगा और आपका स्टॉक नीचे आएगा फिर से चैनल के अंदर। तो थोड़ी सावधानी बरतिए, ये मत सोचिए कि स्टॉक भाग रहा है भाग रहा है, कल फिर से भागेगा, मेरे रिटर्न्स बुक हो जाएंगे। फोमो के चक्कर में कभी मत रहिए, stock market किसी का सगा नहीं है और जिस स्टॉक में आप पीछे भाग रहे हैं ना, मे बी आपको वो फंसा दे ऊपर के लेवल्स पे। मैंने बहुत से लोगों के कमेंट्स आंसर करता हूँ, मुझे खुद पता है कि क्या किसमें सीन चल रहा है। पीएफसी में बहुत से लोग फंसे हैं, पीएफसी भाग रहा था, बहुत लोगों ने 420 के आसपास ले लिया और पीएफसी आज आप देखें तो वो 380 390 के आसपास एक कंसोलिडेशन का फेस ढूंढ रहा है अभी। तो कहीं ना कहीं मैं इसीलिए बोलता हूँ कि थोड़ा संभल के रहिए। Majority of the stocks all time high के आसपास हैं और उसी में लोग फंसते जा रहे हैं। तो यहाँ पे मैंने सपोर्ट रेजिस्टेंस बखूबी आपको बता दिया क्या मोमेंटम रहेगा ऊपर की दिशा में और नीचे में। वहाँ पे थोड़ी समझदारी दिखाइए, ट्रेलिंग स्टॉप लॉस लगा लीजिए, कोई बल्क बाय मत करिए अभी फिलहाल के लिए मार्केट में, जब तक स्टेबिलिटी नहीं आ जाती है और मार्केट फिर से एक बुलिश मोमेंटम फिर से नहीं पकड़ने लगता। अभी थोड़ी कंसोलिडेशन का दौर चल रहा है, ये दौर थोड़ा शांति से बैठ के आप भी गुजार लीजिए और देख लीजिए कि मार्केट का मोमेंटम जाने कहाँ है, नीचे जा रहा है या ऊपर जा रहा है, क्योंकि मार्केट थोड़ा अनस्टेबल अभी देखने को मिल रहा है। तो वीडियो यहीं तक रखते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। This is me Shubham Yadav signing off.